नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों की वीडियो में। जी हां दोस्तों, यहां पर आपको देखने को मिलेगी सुबह से लेकर शाम तक की सारी के सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट के रूप में। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। ममता बनर्जी का bjp पर बड़ा हमला, कहा देश में नरेंद्र मोदी और अमित शाह का सिंडिकेट। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री और टीएमसी मुखिया ममता बनर्जी ने नरेंद्र मोदी सरकार पर बड़ा निशाना साधा है। ममता बनर्जी ने कहा है कि देश में एक ही सिंडिकेट है और वो है नरेंद्र मोदी और अमित शाह का। ममता बनर्जी ने कहा कि वे सोनार बांग्ला का नारा देते हैं, लेकिन आम जनता से जुड़ी सब चीजों के दाम बढ़ा देते हैं। मोदी सरकार ने petrol, डीजल, केरोसिन, गैस सबके दाम बढ़ा दिए, क्या यही है सोनार बांग्ला? उन्होंने कहा कि नॉर्थ बंगाल के लोगों ने लोकसभा चुनाव में bjp को आठ में से सात सीटें जिता दी थी, लेकिन उन्हें क्या मिला? ममता बनर्जी ने आगे कहा कि पश्चिम बंगाल की जनता हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई में भेद नहीं करती है, वह सबको साथ लेकर चलती है। उन्होंने कहा कि बंगाल की रक्षा बंगाली ही कर सकता है। मोदी आएगा तो फिर चला जाएगा, लेकिन बंगाली यहीं पर रहेगा। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार के मंत्री विकास के किसी काम के लिए बंगाल में नहीं आते, लेकिन प्रचार के लिए यहाँ बहुत घूम रहे हैं। इसके आगे उन्होंने कहा कि बंगाल में नहीं बल्कि दिल्ली में परिवर्तन होगा। मोदी सरकार देश के सभी पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हारेगी। उन्होंने आरोप लगाया कि मोदी सरकार ने दिल्ली का लाल किला बेच दिया, वे लोग अब ताजमहल को भी बेच देंगे। ऐसा करके वे एक दिन पूरे देश को खाली कर देंगे। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। दक्षिण में अमित शाह का चुनावी बिगुल, बोले केरल में हिंसा भ्रष्टाचार का बोलबाला, bjp करेगी विकास। जी हां दोस्तों, पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव के प्रचार के लिए bjp पूरी तरह से मैदान में उतर चुकी है। कोलकाता में पीएम नरेंद्र मोदी है तो वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने केरल विजय यात्रा के समापन समारोह में हिस्सा लिया। इस दौरान अमित शाह की मौजूदगी में केरल पीपुल पार्टी चीफ और अभिनेता देवन bjp में शामिल हुए। अमित शाह ने देवन को bjp की सदस्यता दिलाई। मंच से केरल की जनता को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कहा कि राज्य का विकास सिर्फ bjp ही कर सकती है। bjp की केरल विजय यात्रा को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कहा कि केरल में हमारी विजय यात्रा ने लगभग 950 किलोमीटर का सफर पूरा किया। इस यात्रा में पैंसठ रैलियां और कई प्रोग्राम भी किए गए। इस यात्रा के दौरान ई श्रीधरन, हाईकोर्ट के जज और कई अन्य लोग पार्टी में शामिल हुए। अमित शाह ने कहा कि कभी केरल विकास, पर्यटन, साक्षरता में सबसे आगे था, लेकिन अब एलडीएफ और यूडीएफ के साथ यहां भ्रष्टाचार और हिंसा का बोलबाला हो गया है। एलडीएफ और यूडीएफ में भ्रष्टाचार की स्वस्थ प्रतिस्पर्धा है। अमित शाह ने कहा कि जब यूडीएफ सत्ता में आती है तो सौर घोटाला होता है और जब एलडीएफ सत्ता में आती है तो डॉलर और सोने की तस्करी होती है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। bjp ज्वाइन करते ही टीएमसी ने मिथुन चक्रवर्ती को बताया नक्सली, कहा वो आज के नहीं बल्कि अतीत के हैं स्टार। जी हां दोस्तों, दिग्गज बॉलीवुड अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती के भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते ही तृणमूल कांग्रेस हमलावर हो गई है। इस बीच टीएमसी सांसद सौगत राय ने मिथुन चक्रवर्ती को नक्सली बताया और कहा कि वो आज के नहीं बल्कि अतीत के स्टार हैं। सौगत राय ने कहा कि मिथुन चक्रवर्ती ने चार बार पार्टी बदली है। वह मूल रूप से नक्सली थे, फिर सीपीएम गए, फिर उन्होंने टीएमसी ज्वाइन की और राज्यसभा सांसद बने और आज वो bjp से जुड़ गए हैं। bjp ने अभिनेता को ईडी की धमकी देकर डराया है, इसलिए उन्होंने राज्यसभा छोड़ दी और अब वह bjp में शामिल हो गए हैं। उनकी कोई विश्वसनीयता, कोई सम्मान और लोगों के बीच कोई प्रभाव नहीं है। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, रविवार सुबह कोलकाता के ब्रिगेड परेड ग्राउंड में आयोजित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली से ठीक पहले मिथुन चक्रवर्ती ने bjp का दामन थाम लिया। इस दौरान उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि आज का दिन मेरे लिए सपने जैसा है, इतने बड़े नेताओं के साथ मंच साझा करूंगा, ऐसा मैंने कभी नहीं सोचा था। इस दौरान उन्होंने ममता बनर्जी का नाम लिए बिना बाहरी बनाम भीतरी का जवाब देते हुए कहा कि बंगाल में रहने वाला हर कोई बंगाली है। हम गरीबों के लिए काम करना चाहते हैं, गरीबों के लिए काम करना मेरा सपना है। मैं जो बोलता हूं वो करता हूं, मैं पानी का सांप नहीं कोबरा हूं। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। आसाम विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने चला चुनावी दाव, पहले चरण में नए कैंडिडेट्स को दिए 50% टिकट। जी हां दोस्तों, असम में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने नए प्रत्याशियों पर किस्मत आजमाने का फैसला किया है। पार्टी ने शनिवार रात जिन 40 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी की है, उनमें से आधे नए हैं। पार्टी की ओर से जारी पहली सूची में 20 नए चेहरे हैं और 6 मौजूदा विधायक हैं। इनमें कांग्रेस विधायक दल के नेता देवव्रत सैकिया का नाम भी शामिल है, जो नजीरिया से उम्मीदवार बनाए गए हैं। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और राज्यसभा सदस्य रिपुन बोहरा गोहपुर विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। पिछले चुनाव में इस सीट पर उनकी पत्नी मोनिका वोरा को bjp ने करीब तीस हजार मतों से पराजित किया था। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। इंटरनेशनल वुमेन्स डे पर महिलाओं के हाथ होगी फार्मर्स प्रोटेस्ट की कमान, हर जगह दिखेगी भागीदारी। जी हां दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर सोमवार को दिल्ली की सीमाओं सिंघु, टीकरी और गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों के आंदोलन में मंच प्रबंधन सिर्फ महिलाओं द्वारा किया जाएगा। इस खास मौके पर आंदोलन में महिला किसान, विद्यार्थी और कार्यकर्ता बड़ी संख्या में शामिल होंगे। महिला दिवस पर सभी धरना स्थलों पर महिला किसानी मंच प्रबंधन, भोजन और सुरक्षा का प्रबंध करते हुए अपने संघर्ष की कहानियां साझा करेंगी। आयोजकों ने बताया कि महिला देश के कृषि क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, इसलिए इस खास दिन महिला किसानों को मंच प्रबंधन सौंपने की योजना बनाई गई थी। किसान नेताओं ने कहा है कि खासतौर पर पंजाब और हरियाणा से आने वाली हजारों महिला किसान सोमवार को दिल्ली की सीमाओं पर अपनी ताकत दिखाएगी।
यह दिन पूरी तरह से महिला किसानों, कार्यकर्ताओं और छात्रों को समर्पित है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर नीता अंबानी ने महिलाओं के सशक्तिकरण में तेजी लाने के लिए लॉन्च किया हर साइकिल ऐप। जी हां दोस्तों, इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन की पत्नी नीता अंबानी ने हर साइकिल लॉन्च किया है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि ये अपनी तरह का पहला डिजिटल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म है, जिसका उद्देश्य महिलाओं के सशक्तिकरण में तेजी लाना और वैश्विक स्तर पर भाईचारे के प्रबंधन को मजबूत करना है, जिससे उन्हें सहभागिता, जुड़ाव, सहयोग और आपसी सहयोग के लिए एक आनंदमय और सुरक्षित स्थान प्रदान किया जा सके। नीता अंबानी ने कहा कि मुझे खुशी है कि हम हर साइकिल डॉट इन एक डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से लाखों महिलाओं के लिए समर्थन और एकजुटता का ऐसा चक्र बना सकते हैं जो हर महिला को इसमें शामिल होने के लिए आमंत्रित करता है। नीता ने यह भी कहा है कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन वैश्विक नेटवर्किंग और सहयोग को सक्षम करने वाली डिजिटल क्रांति के साथ उनका सर्कल सभी संस्कृतियों, समुदाय और देश की महिलाओं के विचारों और पहल का स्वागत करता है। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं अगली खबर का। म्यांमार के यंगून में प्रदर्शनकारियों पर दमन का दौर जारी, गोलीबारी में पांच लोग घायल। जी हां दोस्तों, म्यांमार के सैन्य तख्तापलट का विरोध कर रहे प्रदर्शनकारियों पर गोली चलने की खबरें सामने आने से हड़कंप मच गया है। पुलिस ने देश की पूर्व राजधानी बागान में रविवार को गोलीबारी की, जिसमें कई लोग घायल हो गए। सोशल मीडिया पर प्रत्यक्षदर्शियों द्वारा बताए गए आंखों देखे हाल और वीडियो के जरिए यह जानकारी सामने आई है। बागान में प्रदर्शनकारियों पर सुरक्षा बलों की इस कार्रवाई में पांच लोग घायल हुए। मौके से गोलियां भी बरामद की गई। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, बागान को देश के चंद बेहतरीन टूरिज्म स्पॉट के तौर पर जाना जाता है, लेकिन सेना के तख्तापलट के खिलाफ यहां अब बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन शुरू हो रहा है। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार कार्यालय के अनुसार म्यांमार के कई शहरों में रोजाना प्रदर्शनों का दौर जारी है। यहाँ सुरक्षा बल जवाबी कार्रवाई करते हुए बल प्रयोग और गिरफ्तारियां भी कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। मुस्लिम को खलनायक दिखाने पर एस वाई कुरैशी नाराज, कहा हिंदुत्व समूह का मिथक तोड़ना होगा। जी हां दोस्तों, देश के पूर्व मुख्य निर्वाचन आयुक्त एस वाई कुरैशी ने मुसलमानों को खलनायक के तौर पर दिखाने पर आपत्ति जताई है। कुरैशी ने कहा है कि यह एक गलत अवधारणा है और अब इसे तोड़ने का वक्त आ गया है। एस वाई कुरैशी ने दावा किया है कि इस्लाम परिवार नियोजन की अवधारणा का विरोध नहीं करता है। उन्होंने कहा है कि भारत में सबसे कम बहुविवाह करने वाला समुदाय मुस्लिम है। उन्होंने कहा है कि अब हिंदुत्व समूह द्वारा पैदा किए गए मिथकों को तोड़ने का समय आ गया है। मुसलमानों को अब खलनायक के रूप में पेश करने की छवि को चुनौती देनी होगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। लेकिन दोस्तों अगली खबर जानने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो में दिखाई गई खबरें अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। पीएम नरेंद्र मोदी और अमित शाह पर बरसे शरद पवार, कहा बंगाल चुनाव के साथ फार्मर प्रोटेस्ट पर भी रखें राय। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और एनसीपी के अध्यक्ष शरद पवार ने कहा है कि केंद्र की सत्ता bjp के हाथ में आने के बाद देश में सांप्रदायिक जहर बढ़ा है। दिल्ली की सीमाओं पर किसान आंदोलन कर रहे हैं। प्रधानमंत्री को विदेश जाने की फुर्सत है, पश्चिम बंगाल जाने की फुर्सत है, लेकिन उनके पास केवल 20 किलोमीटर दूर बैठे किसानों से मिलने की फुर्सत नहीं है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। सरकार की इस पॉलिसी के तहत नई गाड़ी खरीदने पर मिलेगा पाँच फीसदी डिस्काउंट। जी हां दोस्तों, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि पुराने वाहनों को कबाड़ में देने वाले ग्राहकों के लिए खुशखबरी है। अब स्क्रैप पॉलिसी का फायदा उठाकर आप नई गाड़ी खरीदने पर करीब पाँच प्रतिशत तक की छूट पा सकते हैं। नितिन गडकरी ने पीटीआई भाषा से कहा है कि पुराने वाहनों को कबाड़ करने के एवज में वाहन कंपनी नितिन गडकरी ने कहा कि पुराने वाहनों को कबाड़ करने के एवज में वाहन कंपनियां ग्राहकों को नए वाहन की खरीद पर करीब पाँच प्रतिशत तक की छूट देगी। वाहनों को स्वेच्छा से कबाड़ करने की नीति की घोषणा दो हज़ार इक्कीस बाईस के केंद्रीय बजट में की गई है। गडकरी ने कहा कि इस नीति के चार प्रमुख घटक हैं। छूट के अलावा प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों पर ग्रीन टैक्स और अन्य शुल्क के प्रावधान है। उन्हें स्वचालित सुविधा में अनिवार्य फिटनेस और प्रदूषण प्रशिक्षणों से गुजरना होगा। इसके लिए देश में स्वचालित फिटनेस सेंटर की आवश्यकता होगी और हम इस दिशा में काम कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। अमेरिका में मिला कोरोना वायरस का खतरनाक रूप, वैज्ञानिकों को वैक्सीन भी बेअसर होने का डर। जी हां दोस्तों, कोरोना वायरस को लेकर रोज नई चिंताएं सामने आ रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, अमेरिका के ओरेगॉन में ब्रिटेन में मिले वायरस का एक नया प्रकार मिला है जो और भी ज्यादा खतरनाक है। खास बात यह है कि एक प्रकार के म्यूटेशन के साथ मिल गया है, जिसके चलते इस पर वैक्सीन का प्रभाव कम होने की संभावना है। हालांकि जानकारों ने लोगों से और सतर्क और कोरोना वायरस को लेकर बुनियादी सावधानियों का पालन करने के लिए कहा है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। पाकिस्तान में इमरान खान सरकार के विश्वास मत को विपक्ष ने किया खारिज, दोबारा चुनाव की की मांग। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान के विपक्षी नेताओं ने नेशनल असेंबली में इमरान खान सरकार के विश्वास मत प्रस्ताव करने के तरीकों को नकार दिया है। विपक्षी नेताओं ने कहा है कि पीएम इमरान खान को इस्तीफा देकर नए सिरे से नेशनल असेंबली चुनाव कराने चाहिए। विपक्षी नेताओं की यह प्रतिक्रिया इमरान खान सरकार के विश्वास मत हासिल करने के बाद आई है। इससे पहले असेंबली के बाहर सत्ता और विपक्षी दलों के साथ सांसद आपस में उलझे नजर आए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के नेताओं की सत्ताधारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के समर्थकों के साथ तीखी बहस हुई। विवाद के दौरान पीएमएल-एन नेता एहसान इकबाल पर जूते फेंके गए। वहीं डॉक्टर मुसद्दिक मलिक और मरियम औरंगजेब पर हमला किया गया। पीएमएल-एन के नेताओं ने आरोप लगाया कि उन्हें पीटीआई समर्थकों ने परेशान किया है और उनके साथ हाथापाई की है।
उन्होंने यह भी आरोप लगाया है कि उनकी सुरक्षा के लिए कोई पुलिसकर्मी या सुरक्षाकर्मी मौजूद नहीं थी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। क्वाड देशों की बैठक की तैयारियां जोरों पर, भारत प्रशांत क्षेत्र में चीन के खिलाफ बनेगी रणनीति। जी हां दोस्तों, क्वाड नेशंस के विदेश मंत्रियों की तीसरी बैठक को अभी एक महीना भी पूरा नहीं हुआ है। इसी बीच समूह के सदस्य ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने खुलासा किया है कि चारों देशों के नेता जल्द मुलाकात करने जा रहे हैं। हालांकि अभी तक इस बैठक की तारीख का पता नहीं लग पाया है। अगर ऐसा होता है तो यह क्वाड देशों की पहला शिखर सम्मेलन होगा। क्वाड देशों के समूह में भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान शामिल है। खास बात यह है कि इस समूह को लेकर भारत हमेशा संकोच करता रहा है। बैठक की खबर सामने आते ही एक बात साफ हो गई है कि मुलाकात को लेकर तैयारियां जारी है। मॉरिसन ने जानकारी दी है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कुछ हफ्तों पहले मुलाकात के बाद इस मुद्दे पर चर्चा की थी। उन्होंने कहा कि राष्ट्रपति और विदेश मंत्री ने यह साफ कर दिया है कि इंडो पैसिफिक में शांति के लिए बहुपक्षीय संगठनों पर दोबारा काम करना होगा। ऑस्ट्रेलियाई पीएम ने कहा कि वह क्वाड नेताओं की मुलाकात का इंतजार कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं आज के मौसम अपडेट्स। तो दोस्तों आने वाले 24 घंटों के दौरान पश्चिमी हिमालयी राज्यों में कई स्थानों पर बारिश और बर्फबारी की संभावना जताई गई है। वहीं अगले 24 से 48 घंटों के दौरान हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भारी बर्फबारी का अनुमान है। पंजाब, उत्तरी हरियाणा और उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी कई स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और एनसीआर में भी हल्की वर्षा या बूंदाबांदी का अनुमान है। अगले दो दिनों तक पूर्वोत्तर भारत में हल्की से मध्यम बारिश की गतिविधियां संभव है। केरल और दक्षिणी तमिलनाडु और अंडमान व निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश हो सकती है। वहीं देश के उत्तर पश्चिम, मध्य और पूर्वी हिस्सों में दिन और रात के तापमान सामान्य से ऊपर बने रहने की संभावना है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। 27 फरवरी के बाद से petrol की कीमतों में कोई बदलाव नहीं हुआ है। लगातार बढ़ती महंगाई के बीच बीता हफ्ता बड़ी राहत लेकर आया है और पूरे हफ्ते तेल की कीमतों में कोई अंतर नहीं आया। इसके बाद दोस्तों जानते हैं gold silver price today. जी हां दोस्तों, सप्ताह के आखिरी कारोबारी दिन शुक्रवार को 5 अप्रैल 2021 वायदा के सोने की कीमत एमसीएक्स एक्सचेंज पर एक सौ बयालीस रुपए की तेजी के साथ चौवालीस हजार छह सौ तिरासी रुपये प्रति 10 ग्राम पर बंद हुई। इसके अलावा 4 जून 2021 के सोने की वायदा कीमत बीते हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन एमसीएक्स पर 130 रुपए की तेजी के साथ चौवालीस हजार आठ सौ छियासठ रुपये प्रति 10 ग्राम पर बंद हुआ। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, सोने की कीमतों में पिछले कुछ समय से गिरावट आ रही है। पिछले सप्ताह सोने के भाव में गिरावट दर्ज हुई। पिछले सप्ताह के पहले कारोबारी दिन सोमवार 1 मार्च को एमसीएक्स पर 5 अप्रैल 2021 वायदा के सोने का भाव छियालीस हजार रुपये प्रति 10 ग्राम पर खुला था। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, सोने की कीमतों में पिछले कुछ समय से गिरावट आ रही है। पिछले सप्ताह सोने के भाव में गिरावट दर्ज हुई। पिछले सप्ताह के पहले कारोबारी दिन सोमवार 1 मार्च को एमसीएक्स पर 5 अप्रैल दो इक्कीस वायदा के सोने का भाव छियालीस हजार रुपये प्रति 10 ग्राम था। वहीं इससे पिछले सत्र में इस सोने की कीमत पैंतालीस हजार सात सौ छत्तीस रुपये प्रति 10 ग्राम पर बंद हुई थी। इस तरह इस सोने के भाव में पिछले सप्ताह एक हजार तिरपन रुपये प्रति 10 ग्राम की गिरावट दर्ज हुई। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। नेपाल के पीएम के पी शर्मा ओली को नहीं है चीन के टीके पर भरोसा, लगवाई भारतीय कोरोना वैक्सीन। जी हां दोस्तों, नेपाल के पीएम के पी शर्मा ओली बेशक चीन को अपने देश का भरोसेमंद दोस्त करार देते हों, लेकिन उनकी शान में कसीदे पढ़ते हों, लेकिन चीन की कोरोना वैक्सीन पर वह भी भरोसा नहीं करते। नेपाली पीएम के पी शर्मा ओली और उनकी पत्नी राधिका शाक्य ने रविवार को सुबह त्रिभुवन विश्वविद्यालय शिक्षण अस्पताल में जाकर कोविशील्ड का टीका लगवाया। इस कोरोना वैक्सीन को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और फार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका ने मिलकर विकसित किया है। भारत का सीरम इंस्टीट्यूट इस कोरोना टीके का उत्पादन कर रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, भारत कोरोना वैक्सीन का निर्माण करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। फिलहाल पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट और हैदराबाद के भारत बायोटेक में कोरोना वैक्सीन का निर्माण हो रहा है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। ऑटम 1.0 मचा रही है धमाल, महज सात रुपए में कीजिए 100 किलोमीटर का सफर। जी हां दोस्तों, petrol डीजल की कीमतें रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गई है। महंगाई की वजह से आम आदमी की जिंदगी बहाल हो रही है। लगातार जेब पर बढ़ते बोझ की वजह से आम आदमी अब petrol डीजल का विकल्प तलाश रहा है। ऐसे वक्त में ऑटोमोबाइल प्राइवेट लिमिटेड ने अपनी new generation electric bike Autumn 1.0 को लॉन्च किया है। कंपनी का दावा है कि ऑटम 1.0 से 100 किलोमीटर तक का सफर महज सात रुपए में पूरा किया जा सकता है। हैदराबाद की vehicle startup automobile private limited ने ऑटम 1.0 को बनाया है। कंपनी का दावा है कि बढ़ते प्रदूषण और petrol की कीमत दोनों से ऑटम 1.0 बड़ी राहत दिलाएगी। ऑटोमोबाइल प्राइवेट लिमिटेड के मुताबिक ऑटम 1.0 की बैटरी महज चार घंटे में चार्ज होती है और एक बार फुल चार्ज होने पर 100 किलोमीटर तक का सफर तय किया जा सकता है। फुल चार्ज होने में महज सात से आठ रुपए का ही खर्च आता है। कंपनी बैटरी की दो साल की वारंटी भी देती है। तो यह थी दोस्तों आज की सभी महत्वपूर्ण बड़ी खबरें। और दोस्तों बारी आती है आज के माइंड किच क्वेश्चन की, जिसका जवाब देकर आप बन सकते हैं एक शानदार उपहार के विजेता। तो दोस्तों आज का सवाल है, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? जी हाँ दोस्तों, अगर आपको इस सवाल का जवाब आता है तो तुरंत कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन भी दबा लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।